Welcome to my YouTube channel Language Legacy. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे इंदिरा संत की पोयम Her Dream. पोएम की समरी डिस्कस करने से पहले जान लेते हैं पोएट और पोएम के बारे में। Indira Sant is an famous Marathi poet who has written on diverse issues that concern women. She was born in Maharashtrian family as Indira Dikshit on January 4, 1914 in small town Tavandi in Belgaum district, Karnataka. She died on 13 July 2000. She was married to Narayan Sant in 1936. In 1984, she was honored with the Sahitya Akademi Award for her collection of poems Garbh Reshim. अब जान लेते हैं पोएम के बारे में। The unnamed woman in the poem represents a typical Indian widow whose identity is lost because her life and existence depends on a husband. Without a husband, she loses her social status and is unable to take part in the simple joys of married life. The poet lists the widow's everyday dream. She felt utter despair when she lost her husband, whom she loved tremendously and who pampered her. दोस्तों, इस पोएम के अंदर पोएट ने एक अननेम्ड इंडियन विडो वुमेन को बताया है या दर्शाया है और बताया है कि कैसे उस वुमेन की आइडेंटिटी टोटली उसके हस्बैंड पर डिपेंडेंट थी, यानी जब उसके हस्बैंड की डेथ हुई तो उस वुमेन की खुद की कोई आइडेंटिटी नहीं थी। बिना उसके हस्बैंड के उसने अपना सोशल स्टेटस खोया, यानी कुछ बचा नहीं था उसकी लाइफ में आफ्टर हर हस्बैंड डेथ। और ना ही वो अपने मैरिड लाइफ की जो ड्रीम्स थे, जो उसने सोच रखे थे, जो हर लड़की सोचती है, वो मैरिड लाइफ वाले ड्रीम्स भी वो पूरा नहीं कर पाई थी। आप सभी लोग जानते हैं कि इंडिया में स्पेशली विडो वुमेंस और मैरिड वुमेंस के बीच में बहुत ज़्यादा डिफ्रेंशिएट होता है, भेदभाव होता है। किसी शुभ काम में अगर वो चली जाती हैं तो ऐसा बोला जाता है कि ये अशुभ हो गया है। और एक विडो वुमेन को बहुत ज़्यादा इमोशनली, मेंटली, फिजिकली, सोशली हर लेवल पे जाके बहुत सफ़र करना पड़ता है। तो पोएट ने वो सारी प्रॉब्लम्स डिस्कस करी हैं इस पोएम में, बहुत ही ईजी लैंग्वेज में डिस्कस करी हैं। और पोएम में पोएट ने उस वुमेन के ड्रीम्स को भी बताया है और कैसे वो वुमेन बहुत ज़्यादा एक दुख फील करती है आफ्टर हस्बैंड डेथ, क्योंकि देखिए उसका जो हस्बैंड था वो उसको बहुत ज़्यादा प्यार करता था, पैम्पर करता था, तो obviously she was missing that. तो बिना देरी किए स्टार्ट करते हैं हमारी poem. Her dream like the dream of a dozen other women, यानी उसका सपना बाकी और औरतों की तरह ही था, यानी उसको भी वो मैरिड लाइफ वाले रिस्पॉन्सिबिलिटीज़, मैरिड लाइफ वाली जो एक ज़िंदगी थी अपने हस्बैंड के साथ वो जीनी थी जैसे बाकी औरतों की थी।
A full plate deliciously full. दोस्तों यहाँ पे ये जो वर्ड फुल प्लेट है ये खाने से नहीं है। फुल प्लेट का मतलब है लाइफ फुल ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी। देखिए वो जो वुमेन थी वो क्या चाहती थी, वो सभी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को परफॉर्म करना चाहती थी और उस वुमेन के लिए वो जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ थी वो बहुत ज़्यादा डिलीशियस थी। डिलीशियस इन द सेंस वो चाहती थी दिल से, she wants to perform that. तो यहाँ पे वो घर का काम करना चाहती थी, अपने फ़र्ज़ निभाना चाहती थी, अपने हस्बैंड का ध्यान रखना चाहती थी। बस वो यही चाहती थी कि सुबह से लेके शाम तक जो है उसके पास कामों की एक लंबी चौड़ी लिस्ट हो और वो बहुत ज़्यादा उन कामों में बिज़ी थी या बिज़ी रहती, हैप्पी रहती, जो कि अब पॉसिबल नहीं है बिकॉज उसके हस्बैंड मर चुके हैं। Places to go, things to do, morning and evening. यानी अगर आज उसके हस्बैंड ज़िंदा होते तो वो लोग साथ में घूमते, एक्सप्लोर करते, अलग-अलग प्लेसेस पे जाते। और जो वो वुमेन है वो बिज़ी होती, सुबह से लेके शाम तक उस पर करने के लिए बहुत सारा काम होता। Neatly iron clothes, a nicely furnished home. देखिए जब कोई लड़की की शादी होती है, है ना, और वो जाती है अपने हस्बैंड के साथ तो सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ परफॉर्म करती है, चाहे फिर वो आयरन किए गए क्लोथ हो या फिर नाइसली फर्निश्ड होम हो, यानी घर में साफ़ सफाई हो, डस्टिंग हो, झाड़ू पोछा हो, घर का खाना हो, कपड़े धोना हो, तो यानी ये सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ वो जो वुमेन है वो परफॉर्म करती है और बहुत हैप्पीली परफॉर्म करती है। क्यों? क्योंकि देखिए जब वो ये सब परफॉर्म करती है तो उसका हस्बैंड बदले में उसको पैम्पर करता है एंड उसको ये चीज़ बहुत पसंद आती है। देखिए कोई भी लड़की छोटे छोटे एफर्ट्स में बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है। तो यहाँ पर वो जो वुमेन है वो भी चाहती थी कि वो ये सब जब रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ परफॉर्म करे, बदले में उसका हस्बैंड उसको पैम्पर करे, बट ये सब नहीं हो पाया था। Sometimes a play, sometimes a concert with the best seat. यानी वो चाहती थी कि जब कभी वो अपने रोज़मर्रा के कामों से, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ से बोर हो जाए या थक जाए तो उसका हस्बैंड कभी उसको किसी प्ले पे या कॉन्सर्ट पे लेके जाए और वो लोग साथ में सीट पे बैठ के इंजॉय करें। जैसे बाकी और लड़कियाँ होती हैं, एक फैंसी ड्रीम होता है ना कि हमारे हस्बैंड ऐसे करें वैसे करें, हमारे को छोटे छोटे सरप्राइजेस दें, हमको कहीं घुमाने लेके जाएं, रैंडमली प्लानिंग करें। तो वैसे ही वो भी वुमेन जो थी उसके भी माइंड में यही लड़कियों वाले सारे थॉट्स थे कि शादी के बाद ये हो, उसके हस्बैंड उसको कभी लेकर जाएं घुमाने या फिर ऐसे प्ले में, कॉन्सर्ट में। All the happiness in the world on a merge income. तो यहाँ पर वो जो वुमेन है वो बोलती है कि उसको ये फ़र्क नहीं पड़ता है कि उसके हस्बैंड की बहुत ज़्यादा ही इनकम होनी चाहिए। वो बोलती है कि कम इनकम में भी वो सारी हैप्पीनेस को एंजॉय कर सकती थी अगर उसके हस्बैंड आज उसके साथ होते।
तो दुनिया की सारी खुशी इनकम की मोहताज नहीं रह जाती, मतलब कम इनकम में भी वो जो वुमेन थी वो अपनी दुनिया की सारी खुशियाँ जीती। Laughter and teasing, talk and chatter, यानी वो दोनों साथ में हँसते, एक दूसरे को जो होता है ना, जो एक नोक झोंक वो सब करते, बातें करते, बहुत सारे गप्पे लड़ाते साथ में। Her dream like the dream of a dozen other women, यानी उसका ये जो सपना था बाकी और औरतों की तरह ही बिल्कुल सेम सपना था। But she woke up before the dream began, लेकिन उसका सपना शुरू होता उससे पहले ही वो जाग गई, यानी उससे पहले ही उसके हस्बैंड की डेथ हो गई, यानी इससे पहले कि वो इन सब रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को परफॉर्म कर पाती उसके हस्बैंड ही नहीं रहे। And then she never fell asleep again, और उसके बाद फिर उसको कभी वो सुकून की नींद आई ही नहीं, यानी उसके बाद वो ना सो पाई ना वो ड्रीम देख पाई। ड्रीम यानी जो उसका जो ये रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ परफॉर्म करने का, ये मैरिड लाइफ जीने का जो सपना था वो देख ही नहीं पाई, क्योंकि वो फिर कभी दोबारा अपने हस्बैंड की डेथ की बाद सो ही नहीं पाई। तो I hope आपको इस पोएम की समरी समझ आई होगी और इसका जो ये टाइटल है Her Dream वो जस्टिफाई हुआ होगा। एंड अगर समझ आया हो तो do like, share, comment and subscribe to my YouTube channel Language Legacy.